नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के exampathfinder में। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए अपडेट्स लेकर आई हूँ जो कि DSSSB यानी कि Delhi subordinate service selection board के द्वारा घोषित की गई है। मैं आपको बता दूँ, DSSSB के द्वारा जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल पोस्ट के लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई गई थी और अब उनके रिजल्ट्स डिक्लेयर हो चुके हैं। मैं आपको बता दूँ, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए जो पोस्ट कोड थी वो सात बाई उन्नीस की पोस्ट कोड रखी गई थी और उनके रिजल्ट्स यहाँ पे आपको हमारे अटैचमेंट सेक्शन में डायरेक्टली मिल सकते हैं। तो गाइज़, अगर आपको ये रिजल्ट देखना है तो आप हमारे अटैचमेंट सेक्शन में रेफर कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो result notice post code seven by nineteen P D F यहाँ पे अटैच्ड है। आप इसे यहाँ से जब डाउनलोड करोगे तो आपको एक ऐसी डॉक्यूमेंटेशन मिलेगी। आप देख सकते हो यहाँ पे मेंशन है कि DSSSB के द्वारा जो पोस्ट कोड है सेवन बाई नाइनटीन, इनके लिए टोटल ट्वेंटी सेवन वैकेंसीज रिलीज़ की गई थी और उन ट्वेंटी सेवन वैकेंसीज में यूआर के लिए ट्वेल्व पोस्ट थी, ओबीसी के लिए नाइन, एससी के लिए फोर एंड एसटी के लिए टू। इन्हीं के साथ यहाँ पे जो फिजिकली चैलेंज्ड कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी यहाँ पे सीट्स रखी गई है, जैसे कि पी एच ओ एल में वन, पी एच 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 में वन, एक्स सर्विसमैन में टू एंड एस पी में ए वन। इसी के साथ जब आप यहाँ नीचे आओगे आप देख सकते हो पॉइंट नंबर थ्री में मेंशनड है कि जो टीयर वन एग्जामिनेशन है वो ऑनलाइन मोड में कंडक्ट कराई गई थी और उनके जो डेट है, जिन डेट, जिस डेट पे टीयर वन एग्जामिनेशन कंडक्ट हुई थी वो है पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। और जो टीयर टू का एग्ज़ाम है वो भी ऑनलाइन मोड में कंडक्ट कराया गया था और वो एग्ज़ाम उन्नीस मार्च दो हज़ार इक्कीस में कंडक्ट हुआ था। तो गाइज़, अब जो ये जो रिज़ल्ट है वो सेकेंड टीयर के एग्जामिनेशन के लिए रिज़ल्ट रिलीज़ की गई जो कि उन्नीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को कंडक्ट हुई थी और अब उनके रिजल्ट्स यहाँ पे रिलीज़ हो चुके हैं। मैं आपको बता दूँ कि ऑल्दो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन वैकेंसीज थी लेकिन इसमें सिर्फ नाइन कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है। यूआर में फाइव, ओबीसी में टू, एससी में वन और एसटी में वन। बाकी जो कैंडिडेट्स हैं उनको वेटिंग पैनल में रखा गया है। उनके रोल नंबर्स आप देख सकते हो जिन भी कैंडिडेट्स का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। यूआर कैटेगरी में जिन पाँच कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है उनके रोल नंबर्स यहाँ पे मेंशनड है। ओबीसी कैटेगरी में दो, एससी कैटेगरी में एक और एसटी कैटेगरी में भी एक। इनके रोल नंबर्स आप डायरेक्टली यहाँ से देख सकते हो इस वीडियो को पॉज करके, या फिर आप हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com से डायरेक्टली अटैचमेंट सेक्शन से इस रिजल्ट नोटिस को डाउनलोड भी कर सकते हो। गाइज, मैं आपको बता दूं ये जो नाइन कैंडिडेट्स हैं जिनका सिलेक्शन किया गया है वो टोटली प्रोविजनल सिलेक्शन है। अब इनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस कराए जाएंगे और उनके बेसिस पे आपको रिजल्ट वापस से अनाउंस किया जाएगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कुछ भी अगर वो गलत या फिर कुछ भी इनवैलिड नज़र आता है तो आपका जो ये रिजल्ट है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। ये जो पूरा डिसीजन है वो डिपार्टमेंट के द्वारा लिया जाएगा। इसी के साथ जब आप यहाँ पे नीचे आओगे आप देख सकते हो यहाँ पे मेंशनड है कि वो जो नौ कैंडिडेट्स हैं जिनका सिलेक्शन किया गया है उनके अलावा जिन भी कैंडिडेट्स का नाम वेटिंग लिस्ट में है अगर उनके नेम के अकॉर्डिंग कोई नोटिस अगर रिलीज़ नहीं होती है तो ये जो वेटिंग लिस्ट है वो इनवैलिड हो जाएगी। और मैं आपको बता दूं इनके लिए यहाँ पे कट ऑफ भी रिलीज़ की गई है। तो यूआर कैंडिडेट्स के लिए सेकंड ईयर में जो यहाँ पे कट ऑफ है वो है hundred and twelve point zero nine, OBC के लिए ninety five point zero three, SC के लिए eighty seven point seven five, ST के लिए ninety point two zero, P H O H के लिए वन ट्वेंटी पॉइंट सेवन थ्री। इसी के साथ आप देख सकते हो मैंने ये पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके लिए एक्सप्लेन कर दी है।
बट स्टिल अगर आपके पास कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरीज है या कुछ भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप अपने बाकी फेलो कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना चाहते हो तो आप डायरेक्टली हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पर आकर जब आप इस डिस्कस बटन पर टैप करते हो तो आप हमारे community forum पे आते हो। इस community forum पे आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे एक राइट और रिप्लाई का सेक्शन है। इस राइट और रिप्लाई के सेक्शन में जब आप अपने डाउट्स, क्वेरीज या कुछ भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मेंशन करोगे तो आपके बाकी फेलो कैंडिडेट्स इनमें अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ या फिर अपने क्वेश्चन या फिर अगर उनके पास कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन है तो वो भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। आपके हेल्प के लिए मैं हमारे इस community forum की जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। एंड गाइस, अगर आपको हमारा ये इवेंट अपने बाकी किसी फैमिली मेम्बर्स या फिर किसी भी फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है तो आप डायरेक्टली शेयर बटन को टैप करके शेयर कर सकते हो। या फिर अगर आपको इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड कोई भी अपडेट्स चाहिए तो आप यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो। सो गाइस, I hope आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आप ऐसे अपडेट्स के साथ बने रहना चाहते हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। And thank you so much guys, all the very best.